जात्ये कारे और अनुसूचित जाते विकास विभाग के तरफ से जो परियोजना हैं जिनका भूमी पूजन आज माननी उपराश्ठती महोदे के करकमलों से माननी राजपाल महोदे और मुख्यमंत्री महोदे और अर्न्य थित्यों की गर्मामाई उपस्तिती में होने जा रह क्वाइब का बटन डबाकर इन सभी प्रियोजनाओं का भूमी-पुजंड डिजिटल भूमी-पुजंड उपराश्पति महदे क tied करकबंलों से तालिस आस अभी तरफ से बजनी आकांग्षा योजना के आपने जो लेख किया उस आकांग्षा योजना के तहट हमारे कुछ ऐसे बालक बालक आएं जिन्होंने बहुत उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है नीट के नीट में सफल होने वाली वर्शा उईके को जिसका उलेख माननीय मुख्यमंत्री मोहदे ने किया घोगरी जिला मंडला से जिनका संबन्द है नीट की परिक्षा में सफलता प्राथ की आपका आशिरवाद आपकी तालियों के रूप में मिलना चाहिए देवे सजनों वर्शा उईके के लिए और ऐसे सभी विद्यारतियों के लिए और जेए की में एडवांस परिक्षा में जो चैनीत विद्यारती हैं उसमें आदित्य कबरेती आमंत्रित करता हूँ आदित्य को मेगा सिवनी जिलाचेंदवाड़ा से इनका संबन्द है और इन्होंने भी बारमी गड़ित संकाय से प्रथम शिरड़ी में उत्तिर उनकर राष्टियस्तर की प्रत्योगी परिक्षा जेए एडवांस में 2022 में सफलतापराद की तालियों के रूप में आपके आशिरबाद जरूर मिलना चाहिए जेए एडवांस में ही सफल होने वाले चैनीत चात्रा शेयुकुमारी बैगा को जिनका उल्लेख मुक्यमंत्री महोदे ने किया शेखुमारी बैगा जो की ग्राम पडरिया सोहाग पुर तहसिल जिला शेहडौल की निवासी है सुपत्री है स्वर गैर रामकरन बैगा की उनहें उपराश्पती महोदे के करकमलों से सममान तालिया बरकूर होनी चाहिए आप सब की तरएसे होनी चाहिए अन्य विद्यार्थियों को भी ये सम्मान मिलेगा, उनका भी मान मढ़ेगा, शुक्मारी बेगा राजा संकरसा परकुर रगनास साहजी का इसमारक ठीक उसी इस्थान पर बनेगा जहां अंग्रेजों ने तोपों के मौसे बांद के गोलों से उनको उड़ाया था उनकी सहादत को याद करने के लिए भाई इसमारक बनाया जा रहा है और उसकी पूरी तैयारी हो गई, वो जमीन बन बिभाग के बाद थी बन बिभाग से हमने जमीन ले लिए, माडल भी प्रदरस्थी में देखके जाना वो जैसा बनना है, उसका एक मॉडल बनाया है कि कैसा बनेगा उनका इसमारक उसमें संग्रहल है और बाकी योजदा बनाये ताकि उनके जीवन से आने वाली पीडियां भी प्रेरणा ले सके और सीख सके आजाद भारत में एक तरफ जह प्रदान मंत्री नरणर मोदी जी के नेतरत में एक बैभबसाली, गौरबसाली, संपन और सम्रद्ध भारत का निर्माण हो रहा है वहीं दूसरी और समाज के हर वर्ग के कल्यान के काम में भी सरकार लगी है हमने मानी उपराश्पदी जी के साथ जाके अपने राजपाल जी के साथ जाके राजा संकर साह जी और रगनाश साह जी की प्रतिमा पर माल जारपन किया मेहा अपनी और से और प्रदेश की साड़े आठ करोड जनता की और से राजा संकर साहब और रगना साहजी के चरणों में सीस जुका के प्रणाम करता हूँ उनके बलिदान को आज पूरा प्रदेश याद कर रहा है पूजे नगए सहीद तो फिर ये मंत्र कौन अपनाएगा तोपों के मों से कौन अकड़ छातियां अपनी लगाएगा चूमेगा फंदे कौन गोल या कौन बक्ष पे खाएगा अपने हाथों अपने मस्तक फिर आगे कौन बढ़ाएगा उजे ने गए सहीद तो फिर ये बीज कहां से आएगा धरती को मा कहकर माटी माथे से कौन लगाएगा जिन्होंने अपना सब कुछ दे दिया देश की स्वतंदरता की खाते अंग्रेजों की गुलामी उनने स्वीकार नहीं की 1857 के हमारे स्वतंतर संग्राम में वो पूरी ताकत के साथ जुड़ गए गाओं गाओं जाते थे कमल रोटी का संदेश पहुचाते थे और विद्रोह की चिंगारी भड़काते थे अंग्रेजों को जब पता चला आपको मैं आज बताना चाहता हूं हम सब जानते हैं हमारे जंजाती नायकों ने राजा संकर साथ कुवर रगनास साथ तंट्या मामा भीमा नायक बिर्शा भगवान एक नहीं ऐसे अनेक जिनोंने देश की आजादी के लिए अपना सब कुछ नियो झावर कर दिया और उसके पहले चले जाएं तो हमारी मा रानी दुरगावती इसी अंचल में रानी अवंती बाई इसी अंचल में एक नहीं अनेकों क्रांतिकारी हुए जिनोंने देश को आजाद कराने के लिए अपनी जिंदगी कुरवान कर दी आज उनको प्रणाम पिछले साल मैंने कहा था कि सहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर वरस मेले बतन पर मरने वालों का यही बाकी निसा होगा अब एक फैसला और किया है जो रासन का परिवेहन होता था दुकानों तक ले जाने के लिए वो परिवेहन पहले ठेकेदारों के माद्यम से होता था अब हमने फैसला किया है कोई बड़े ठेकेदार नहीं रहेंगे हम अपने बच्चों के माद्यम से ही रासन की दुकानों पर रासन की गाड़िया उनको खरिदवा के किराय पर सरकार लेगी और रासन की दुकान पर रासन भेजेगी ताकि हमारे बच्चों को ही और रोजगार मिले यह योजना भी हमने बना ली है कि शिकल सेल एनुमिया जैसी जो बीमारी है जिसके कारण गरीब को बहुत दिक्कत होती है विस शकर आदिवासी भाई बहनों में सिकल सेल एनुमिया बहुत गंभीर बीमारी के रूप में पन्पी है और इसलिए तब हमने तैकिया था कि इसके उन्मूलन का अभियान चलाएंगे आज मैं अपने गवर्नर अपने राजपाल स्रीमान मंगु भाई पटेल का हिर्दे से आभार वेक्ट करता हूं उनको धन्माद देता हूं उन्हों निस अभियान को पूरी तरह से अपने हाथ में ले लिया है और अभी तो दो जिलों में सिकल सेल एनीमिया के उन्मूलन के लिए हमने कारिकम चलाया था अब सभी आदिवासी जिलों में सभी जिलों में ये सिकल सेल एनीमिया का सर्वे और सर्वे के बाद उसके पूरे इलाज की व्यवस्ता मद्ध प्रदेश सरकार करेगी गवर्णर साब स्वयम इस काम को पूरी गंभीरता से अपने हाथों में लेके देख रहे हैं जस्टिस जेस बर्मा जिनका नाम सुनते ही मद्ध प्रदेश का सीना गर्व से चोड़ा हो जाता है और नियाए जगत गर्व से भर जाता है सबसे पहले मैं उनके चरड़ों में प्रणाम करता हूँ वो इतने सक्ष और कठोर कठोर थे के जूनियर उनके सामने थर थर कापते थे लेकिन अपने फैसलों से उन्होंने ऐसे ओधारन प्रस्तुत किये जिसको ये देस कभी फूल नहीं सकता कि रूला फुला रूला को किसे फालो किया जाता है 1997 में महलाओं के गौरब पूर्ण जीवन जीने के लिए मौलिक अधिकार को सुरक्षित बनाने वाला उनका एक बड़ा फैसला विसाखा केस में आया था आफ सब लोग अच्छी तरह जानते हैं विसाखा केस की सुनवाई के दोरान कामकाजी बहनों के यौन उत्पोडन को रोकने के लिए उन्होंने जो गाइडलाइन बनाई वो आज पूरे देश की कुप में विसाखा गाइडलाइन के रूप में लागू की गई है इस गाइडलाइन के आधार पर भारत की संसद ने क्रिमिनल ना में कई आवस्यक संसोधन किये थे मित्रो आप मुझसे जादा जानते हैं महलाओं के हक में 2012 में उनकी कलम से जो अनुसंसाइन निकली उसके लिए तो ये देश जस्टिस वर्मा का सदैव रिणी रहेगा जस्टिस वर्मा ने निर्विहा कांड के कलम को धोने और ऐसी घटना आगे ना हो इस दिसा में जो योगदान दिया है उसे ये देश कभी भुला नहीं पाएगा क्रिम्नल नामेश संसोधन के लिए जस्टिस वर्मा जी की अध्धक्ष्टा में एक पैनल का गठन किया गया था जो कि वर्मा पैनल के राम से जानी जाती है इस पैनल द्वारा जो अनुसंसाइक की गई उनको स्वीकार करते हुए केंद्र सरकार ने कानून में आवस्षक स संसोधन किये थे और वे कुछ ऐसे संसोधन हैं जो भारती न्याए व्यवस्था में मील के पत्थर के रूप में जाने जाते हैं सच मुच में हम सब के मन में एक बड़ी चिंता है मैं आपको बताती हुए दुखी हूं कि यहान उद्पीडन की और विसेसकर मासूं के साथ जो अनेतिन घटना घटती है उनंए से 92% परेचितों के द्वारा और उनमें से कुछ रिष्टेदारों के द्वारा भी की जाती है मद्पदेश में हमने कानून बनाया मद्पदेश विधानसरभा में सबसे पहले मद्पदेश ने किया था कि मासूं बेटियों के साथ जो दुराचार करेगा, वो सीधे फासी के फंदे पे लड़का दिया जाए, इस तरह का मदप्लेश की विधान सभाने बिध्यक पारित किया, सजा कई लोगों को ही, सजा कई लोगों को ही, मैं समझे तो अलग मग 76 लोगों को त्वरित फैसले करते हुए, और कई फैसलों में तो को 62 दिन में, मतलब एक रिकाड टाइम में, नियाए पाइलका ने फैसले किये, लेकिन बास्तविक फासी तो होते होते वर्सों लग जाते हैं, देखिए जब तक इस तरह की घटनाओं में, कठोर और कड़ी कारवाई नहीं होगी, तब तक मुझे लगता है कि जिनका कोई चर्टर नहीं है, क्योंकि सज्जनों के लिए फूल से ज़्यादा कोमल रहें, लेकिन दुस्तों के लिए बज़र से ज़्यादा कैसे हो सकता है पूरा सिस्टम, और अंतता नियाए पाहिलका जिस पर देश का सबसे ज़्यादा वरोसा है, सच मुझ में आज भी, ये कहते ह मामला है, मतलब न्याय होगा ही होगा, और इसलिए ऐसे कुछ प्रिश्टन हैं, जिल पे हमको और गंभीरता से विचार करने की आवस सकता है,